हेलो प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल फिजिक्स क्लासेस में। जैसे कि आप सभी को पता है कि यहाँ पर हम बोर्ड परीक्षा 2024 से संबंधित जो हमारे महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उनको कर रहे हैं। इसी कड़ी में आज हम एक नया चैप्टर जिसका नाम है आनुवांशिकता को प्रारंभ करने जा रहे हैं। आनुवांशिकता चैप्टर अपने आप में बहुत बड़ा वेटेज देता है, ठीक है। एक छः नंबर का क्वेश्चन भी आता है इससे और शॉर्ट क्वेश्चन भी आ जाता है। तो आज हम अपना चैप्टर नंबर एट एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग, नई एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग चैप्टर नंबर एट, इसका नाम है आनुवांशिकता या हेरिडिटी। क्या बोलते हैं इसको? हेरिडिटी। तो हम इसको शुरू करने वाले हैं, तो चलिए शुरू करते हैं हम अपना चैप्टर नंबर एट आनुवंशिकता। इसमें हम देख लेते हैं चैप्टर ओवरव्यू, क्या-क्या हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले हम इसमें पढ़ने वाले हैं परिचय। इस चैप्टर का हम परिचय देखेंगे। उसके बाद कुछ प्रयुक्त शब्दावली, कुछ इसमें शब्दावली आएंगी, कुछ विभिन्नताएं जो हम विभिन्नताएं होती हैं, वैरायटीज़ होती हैं, फिर लक्षणों की वंशागति, मेंडल को आनुवांशिकता के जनक बोलते हैं, क्यों बोलते हैं, फिर गुणसूत्र, और इसके बाद हम पढ़ेंगे मनुष्य में लिंग निर्धारण। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है मनुष्य में लिंग निर्धारण, ठीक है। ये छः नंबर का आपका पूछा जाता है हर बार, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम चैप्टर को। सबसे पहले बात करते हैं वंशागति की, जिसको आप आनुवांशिकता भी बोलते हैं। वंशागति या फिर आनुवांशिकता, आप लिख सकते हैं इसको आनुवांशिकता। क्या बोलते हैं? आनुवांशिकता, सॉरी आनुवंशिकता। क्या बोलते हैं इसको? आनुवंशिकता। देखिए क्या होता है कि जैसे आपने सुना होगा कि हम नॉर्मल लैंग्वेज में बोल देते हैं, क्या बोल देते हैं कि ये लड़का अपनी मम्मी पे गया है, ये लड़का अपने पापा पर गया है, इस लड़के की हाइट अपने पापा पर गई है, इस लड़के की आंख अपनी मम्मी पर गई है। तो ये सब चीज़ें जो हमें अपने माँ-बाप से मिलती हैं, जो चीज़ें हमें अपने माँ-बाप से मिलती हैं, वो क्या, वो लक्षण कहलाते हैं आपके अनुवांशिक लक्षण। क्या कहलाते हैं? अनुवांशिक लक्षण। जैसे सपोज करके चलिए एक हस्बैंड वाइफ है, या आप मम्मी पापा मान लीजिए, मम्मी पापा हैं, मम्मी प्लस इधर लिखता हूँ, मान के चलिए मम्मी पापा हैं, मम्मी प्लस पापा, इनकी एक जनरेशन है, इस जनरेशन को हमने नाम दिया जीवन, यानी कि पीढ़ी कौन सी है, पहली पीढ़ी। इसमें देखा जो मम्मी पापा हुए उनकी हाइट एवरेज थी। क्या थी हाइट? एवरेज, एवरेज हाइट, जो उनकी ऊंचाई थी एवरेज थी। उनके बाद क्या हुआ, इन मम्मी पापा के एक संतान हुई, उसका नाम हमने दे दिया एक्स। क्या हुई है? संतान। कुछ टाइम बाद संतान बड़ी हुई, फिर हमने इसकी शादी कर दी। शादी करने के बाद वाइफ आई, तो संतान जो इनकी लड़का था और वाइफ, ये दोनों दूसरी जनरेशन बन गई, इसको बोलते हैं जी टू। हमने देखा कि इसके अंदर एवरेज की जगह टोल हाइट आ गई। टेल, टेल का मतलब क्या होता है? बड़ी हाइट। कैसी थी इनके बच्चों की? इनसे जो बच्चे हुए हस्बैंड और वाइफ से जी टू जनरेशन में, इनकी जो हाइट थी वो बड़ी हो गई। कैसी हो गई? बड़ी। फिर इनसे बच्चे हुए, इनसे बच्चे होने के बाद हमने मान लिया इनका बच्चा हुआ एक्स डैश, इनकी फिर शादी हुई वाइफ से, फिर बच्चे हुए, और जो बच्चे को हमने इस पीढ़ी को नाम दिया जी थ्री। इनसे हमने देखा कि इनकी हाइट टोल तो हुई, इसके साथ साथ क्या हो गया, जो आँख है, जो इनकी आइज़ है वो ब्लू हो गई। क्या हो गई? Blue eyes. आइज़ कैसी हो गई? ब्लू। बाकी की आइज़ कैसी थी? ब्लैक। इसकी आइज़ कैसी हो गई? ब्लू। तो अब आप यहाँ पर देख रहे हैं कि कुछ विभिन्नताएँ हैं, कुछ समानताएँ हैं, कुछ विभिन्नताएँ, कुछ समानताएँ। अगर आप इन दोनों की बात करते हैं, जी वन और जी टू की, किसकी बात करते हैं? जी वन और जी टू की, तो आप देखेंगे कि दोनों की आइज़ ब्लैक थी। कैसी आइज़ थी? ब्लैक। कैसी थी? ब्लैक। और कुछ आपको विभिन्नताएँ दिखेंगी। क्या विभिन्नताएँ दिखेंगी? यहाँ पर दो कॉन्सेप्ट आपको समझने जरूरी है, एक समानताएँ और एक विभिन्नताएँ। होता क्यों है ये सब चीज़ हम बाद में पढ़ेंगे, ठीक है। तो आपको समानताएँ और विभिन्नताएँ दोनों चीज़ों को पढ़ना होगा, ठीक है। तो समानताएँ में क्या हुआ कि समानताएँ में क्या है कि दोनों की आइज़ ब्लैक थी, ठीक है। अब विभिन्नताएँ में क्या हुआ, पहले की हाइट एवरेज, हाइट कैसी एवरेज, दूसरी जनरेशन हुई उसकी हाइट हो गई बड़ी, टॉल हाइट, और तीसरी जो हुई उसकी टॉल के साथ साथ कैसी हो गई, आँख ब्लू हो गई। तो यहाँ पर आपको समानताएँ भी दिखी, विभिन्नताएँ भी दिखी, ठीक है। तो हम परिभाषा लिख सकते हैं वंशागति की क्या, कि वे लक्षण जो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में वंशागत होते हैं, जो वंश के आधार पर मिलते हैं। जैसे मैंने आपको एक क्लास में कराया था कलर ब्लाइंडनेस, वर्णांधता, इस रोग का कारण होता है जन्मजात, यानी कि आनुवांशिकता। क्या कारण होता है इसके? हेरिडिटी में मिलता है ये। आपके मम्मी पापा, दादा दादी, नाना नानी, उनमें से किसी को होगा वर्णांधता तभी आया है।
मम्मी पापा की हाइट बड़ी है, बच्चों की भी हाइट बड़ी होगी, उसके बच्चे होंगे उनकी भी हाइट बड़ी होगी। तो ये सब क्या है, एक ऐसे लक्षण है जो हमें किससे मिल रहे हैं, अपने माँ बाप से, दादा दादी से। तो इन लक्षण को बोलते हैं अनुवांशिक लक्षण। क्या बोलते हैं? अनुवांशिक लक्षण। तथा अनुवांशिक लक्षणों के एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में स्थानांतरित होने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? वंशागति। क्या कहलाती है? वंशागति। तो इसी को हम बोलते हैं वंशागति। अब ये तो कहना मत कि सर एक लड़का आईएएस था, उनका लड़का हुआ वो भी आईएएस हो गया, उनका लड़का हुआ वो भी आईएएस हो गया। आप नॉर्मल में बोल सकते हैं कि वो हेरिडिटी है, लेकिन बायोलॉजी के लैंग्वेज में नहीं बोल सकते उसको हेरिडिटी। क्यों नहीं बोल सकते? क्योंकि वो लक्षणों की बात करता है। वे लक्षण जो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में क्या होते हैं, वंशागत होते हैं, उसको क्या बोलते हैं हम? आनुवांशिक लक्षण। और इन लक्षणों का एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में स्थानांतरित होना क्या कहलाता है आपका? क्या कहलाता है? वंशागति। ठीक है, चलिए चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड की ओर। देखिए विभिन्नताएं, अभी मैंने आपको बताया विभिन्नताएं क्या थी। क्या दोबारा समझा देता हूँ कि एक जनरेशन है जीवन, इसकी आइज़ हमने देखा ब्लैक थी, आइज़ कैसी थी? ब्लैक। इसके बाद दूसरी जनरेशन हुई जी टू, इसकी आइज़ ब्लू हो गई। आइज़ कैसी होगी? ब्लू। ब्लू के साथ साथ हाइट इसकी छोटी हो गई, ड्वार्फ हाइट, बोना हो गया। कैसा हो गया? बोना। और जी थ्री जनरेशन हुई, उसमें देखा हमने कि उसकी आँख ब्लू तो थी, ब्लू के साथ साथ क्या हो गई? टोल हाइट हो गई, लंबा। ये कैसा हो गया? लंबा। आपने देखा होगा अक्सर अपने घर के आसपास कि मम्मी पापा की हाइट एक एवरेज होती है, लेकिन जो उनकी संतान होती है उस संतान की हाइट बड़ी हो जाती है कभी-कभी। कभी-कभी इसका उल्टा भी पॉसिबल है। संतान जो माँ बाप होते हैं, जनरेशन होती है जीवन, वो बड़ी होती है, हाइट कैसी होती है इसकी? बड़ी। लेकिन जो उसकी संतान होती है उसकी हाइट क्या हो जाती है? छोटी। ये आँख और हाइट के बेस पर नहीं, आप किसी भी बेस पर इसको ले सकते हो। ठीक है, तो आप देखोगे कि विभिन्नताएं, ये विभिन्नताएं क्या है? जीवन जनरेशन में देखिए कैसी थी उसकी आइज़? ब्लैक थी। कैसी? ब्लैक। जी टू जनरेशन आई, उसकी आइज़ ब्लू हो गई। तो ये क्या है? विभिन्नताएं। क्या है? विभिन्नताएं। दूसरा आप देखोगे कि पहले वाले की हाइट एवरेज थी, कैसी? एवरेज। दूसरी जनरेशन आई, वो क्या हो गए? छोटे हो गए, बोने हो गए। तीसरी जनरेशन आई, वो फिर टोल हो गए। तो ये सब क्या है? ये सब हैं आपकी विभिन्नताएं। पढ़िए, रीजन हम अभी देखने वाले हैं आगे, ठीक है, पहले केवल इतना।
एक सी जाति के, यह एक सी, एक सी जाति के विभिन्न सदस्यों के मध्य लक्षणों में पाई जाने वाली असमानताएँ या अंतर जिसके कारण वे एक दूसरे से अलग लगते हैं, क्या कहलाते हैं? विभिन्नताएँ। एटलीस्ट आपने यहाँ तक भी देखा होगा कि अगर कोई बच्चे जुड़वा होते हैं तो उनके अंदर भी कुछ ना कुछ एक गुण ऐसा मिलेगा जो उन दोनों को अलग करता होगा। कोई भी बिल्कुल डिक्टो कॉपी नहीं हो सकते, फोटो कॉपी नहीं हो सकती बिल्कुल। कुछ ना कुछ गुण उनके अंदर, एक भी गुण चाहे दो हो एक हो मिनिमम, वो गुण क्या होगा? अलग होगा। कोई ना कोई गुण क्या होगा? अलग जरूर होगा। ठीक है, तो विभिन्नताएँ क्या होती है? पाई जाती हैं सभी में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट स्लाइड की ओर। विभिन्नताओं के प्रकार। अब देखते हैं हम विभिन्नताओं के क्या प्रकार होते हैं। सबसे पहला है कायिक विभिन्नताएँ। क्या है? कायिक विभिन्नताएँ। कायिक का मतलब होता है बॉडी वाली, ठीक है, बॉडीज। जैसे देखिए, प्रभाव कायिक या शारीरिक कोशिका पर पड़ता है। इसका प्रभाव किस पर पड़ता है? कायिक का मतलब बॉडी या शारीरिक कोशिका। जैसे किसी की हाइट लंबी हो गई, कोई बोना रह गया, किसी की कान की हड्डी, नीचे की कान की हड्डी देखना, किसी की फेस से लगी होती है, किसी की खुली होती है, कान के नीचे वाली जो खाल होती है, ठीक है। तो किसी के बाल मैगी जैसे होते हैं, घुंघराले, किसी के बाल सीधे होते हैं, ठीक है। ये वंशागत नहीं होती तथा जन्म के पश्चात दिखाई देती हैं। इनमें जो ये विभिन्नताएं होती हैं, कायिक विभिन्नताएं, ये कैसे दिखाई देती है? जन्म के पश्चात। जैसे मान लीजिए एक जनरेशन है जीवन, जीवन बहुत जिम विम करते हैं, जीवन जनरेशन के खूब बॉडी वॉडी बनी हुई है अच्छी, काफ़ी मोटे चौड़े हेल्थी हैं जीवन जनरेशन। लेकिन आप देखोगे जब उनकी जी टू जनरेशन आई, मान लीजिए जी टू जनरेशन पतली रह गई, क्या रह गई? पतली। इनकी बॉडी वॉडी बनी हुई थी, इनकी देखा जनरेशन पतली रह गई। तो ये सब क्या है? कायिक विभिन्नताएं हैं। हो सकता है कि ये जो जिसकी जिम की बॉडी बनी है वो ऐसी जगह पर रहा हो जहाँ पर खूब जिम किया हो, ठीक है, मौसम जो एटमॉस्फेयर है वो उनके अकॉर्डिंग हो, हवा पानी जल सब उस कुछ उनके अनुसार हो। और जिसकी पतली है हो सकता है रेगिस्तान में रहा हो, कहीं ऐसी जगह रहा हो जहाँ खूब मेहनत की हो, कहीं ऐसी जगह रहा हो जहाँ का हवा पानी बेकार हो। तो ये सब चीज़ें, ये सब विभिन्नताएँ क्या कहलाती है? कायिक विभिन्नताएँ। क्या कहलाती है? कायिक विभिन्नताएँ। तो इसमें हम देख सकते हैं ये वंशागत नहीं होती, मतलब वंश में नहीं मिलती, ये यहाँ पर आकर इस भौतिक संसार में आकर डेवलप होती हैं ये वाली विभिन्नताएँ। वातावरणीय कारकों, प्रकाश, ताप, जल, पोषण, सबसे इम्पोर्टेंट क्या है इनमें ये, और इसमें भी इम्पोर्टेंट अगर पूछेंगे पोषण आदि के कारण उत्पन्न हो सक होती है। मान लीजिए जीवन जनरेशन है, वो डेली दो किलो दूध पीता है, जी टू जनरेशन है वो जी दूध ही नहीं पीती, जी थ्री जनरेशन है वो पाँच किलो दूध पीती है। तो बताइए क्या यहाँ पर आपको सम असमानताएं दिखेंगी या नहीं दिखेंगी, बताइए। तो यहाँ पर सर असमानताएं ज़रूर दिखेंगी, आपको असमानताएं ज़रूर दिखेंगी। मान लीजिए एक ऐसी जगह पर रहता है जहाँ पर जल शुद्ध है, क्या है जल? शुद्ध। एक ऐसी जगह पर रहता है जहाँ पर जल प्रदूषित हो चुका, क्या हो चुका? प्रदूषित। तो अंतर आएगा दोनों की लाइफ स्टाइल में या नहीं आएगा? जी बिल्कुल आएगा। दोनों की लाइफ स्टाइल में क्या आएगा? अंतर आएगा। तो यही लाइफ स्टाइल में अंतर, बॉडीज़ में अंतर उनकी क्या कहलाएगा? कायिक विभिन्नताएं। क्या कहलाएगा? कायिक विभिन्नताएं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट स्लाइड की ओर। नंबर टू, नंबर टू होता है हमारे पास जननिक विभिन्नताएं। कैसी? जननिक विभिन्नताएं। ये ऐसी विभिन्नताएं होती हैं जो आनुवांशिक रूप से मिलती हैं, यानी कि जो हेरिडिटी में मिलती हैं, उन विभिन्नताओं को बोलते हैं हम आनुवांशिक विभिन्नताएं। चलो समझिए, जी वन जनरेशन है, इसकी आईज ब्लैक थी, जी टू जनरेशन आई, इसकी आईज ब्लू हो गई, क्या हो गई? ब्लू। जी थ्री जनरेशन आई, उसकी आईज और कलर की हो गई। तो क्या ये विभिन्नताएं हैं या नहीं हैं? क्या ये आपने अर्जित की हैं? नहीं, आपको ये जन्मजात मिली हैं। आपको क्या मिली है? जन्मजात मिली है। दूसरा एग्जाम्पल आप ले सकते हैं कान के नीचे की। कान के नीचे आप अपना कान देखिए सभी, और कान के नीचे खाल देखिए जो लटकी हुई होती है। कुछ लोगों की वो खाल जुड़ी हुई मिलेगी उसके फेस से, और कुछ लोगों की वो खुली हुई मिलेगी। तो ये सब क्या है? विभिन्नताएं हैं जो किससे मिलती है? हेरिडिटी में मिलती है हमें। किसमें मिलती है? हेरिडिटी में। किसमें मिलती हैं? हेरिडिटी में मिलती हैं। तो ये विभिन्नताएं आपकी कहलाती है जननिक विशेषता, जननिक विभिन्नताएं। क्या कहलाती है? जननिक विभिन्नताएं। जैसे आनुवांशिक विभिन्नताएं, ये विभिन्नताएं कैसी होती है? अनुवांशिक, यानी कि हमें हेरिडिटी में मिलती हैं। दूसरा, पूर्वजों में या तो पहले या उत्परिवर्तन के कारण, जो पूर्वज थे हमारे मम्मी पापा, दादा दादी, नाना नानी, परदादा परदादी, इनके कारण हमारे शरीर में आई हुई हैं, या तो पूर्वजों के कारण या उनमें भी कुछ चेंज हुआ था उनके कारण ये आ गई। मान लीजिए जैसे आपके दादा थे, ग्रैंडफादर, ग्रैंडमदर आई दूसरे घर से, ठीक है, तो इनमें कुछ और गुण होंगे, इनके कुछ और गुण होंगे, दोनों मिक्सचर हो गए। मिक्सचर होने के बाद नई जनरेशन बनी जी टू, इस जी टू के कुछ और गुण होंगे, ठीक है। तो ये जो विभिन्नताएं होती हैं, ये विभिन्नताएं आपको अनुवांशिक होती हैं। कैसी होती हैं? अनुवांशिक। तीसरा, ये विभिन्नताएं क्या होती हैं? विकसित, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, ये तीनों एक ही हैं। यहाँ ये दो ही पॉइंट है कि पूर्वजों में या तो पहले या उत्परिवर्तन के कारण क्या होती हैं, विकसित होती हैं। क्या होती हैं, विकसित। चलिए नेक्स्ट देखिए, यहाँ पर आपको दिखाया हुआ है डायग्राम में, एक को बोलते हैं सोमैटिक म्यूटेशन, एक को बोलते हैं जर्म लाइन म्यूटेशन। ठीक है, सोमैटिक और जर्म लाइन। जो आपके पास कायिक विभिन्नताएं थी वो है ये, ये क्या है आपके पास कायिक, और ये क्या है आपके पास जनिक, जो जन्म से मिलती हैं। ठीक है, जैसे एक एग्जांपल बताता हूँ मेंडल का। मेंडल ने एक एक्सपेरिमेंट किया। क्या किया? एक्सपेरिमेंट। किसके ऊपर एक्सपेरिमेंट किया था? एक्सपेरिमेंट किया था मटर के दाने के ऊपर। किसके ऊपर? मटर के दाने पर। उन्होंने 100 मटर के दाने लिए और उनके बीच संकरण कराया। क्या कराया? संकरण। उसमें 75 थे टोल, लंबे, और 25 थे ड्वार्फ। कैसे थे? ड्वार्फ। कैसे थे? ड्वार्फ। अब उनकी एक्सपेक्टेशन क्या थी कि इन दोनों से जो बच्चे होंगे, यानी कि इन दोनों का संकरण कराने पर जो नई जनरेशन आएगी, आपके अकॉर्डिंग जो जनरेशन आएगी वो कैसी हाइट की होनी चाहिए, बताइए। दोबारा समझ लीजिए, 100 मटर के पौधों में संकरण कराया, उनमें से 75 की हाइट लंबी थी, यानी कि 75 टोल थे, और 25 ड्वार्फ थे। कितने थे? ड्वार्फ। तो अब जो इनकी जनरेशन आएगी वो जनरेशन किस हाइट की होगी, बताइए। मान लीजिए एक फीमेल है, एक मेल है, 100 की शादी करा दी गई, तो क्या हुआ कि 100 में से, उन 100 में से 75 लंबे हैं और 25 छोटे हैं, तो उनसे जो संतान उत्पन्न होगी उन संतान की जो हाइट है वो कैसी होगी, लंबी होगी, बोनी होगी या एवरेज होगी, बताइए। पहले मैं आपको बता देता हूँ मेंडल की एक्सपेक्टेशन क्या थी। यहाँ पर मेंडल की एक्सपेक्टेशन थी कि कुछ तो टोल होंगे, कुछ क्या होंगे, ड्वार्फ होंगे, और कुछ ज़रूर आएंगे, क्या, कुछ इनके एवरेज हाइट के ज़रूर आएंगे, इनके बीच में एवरेज हाइट क्या आएंगे ज़रूर। लेकिन जब संकरण कराया और उन्होंने देखा कि जितने भी सारे रिजल्ट आए उनमें एवरेज हाइट का कोई भी पौधा नहीं था, एवरेज हाइट का कोई भी मटर नहीं थी। यहीं से दिमाग खिसक गया कि ऐसा क्यों हुआ कि जब हमने ड्वार्फ और टोल को मिलाया तो ड्वार्फ और किसको मिलाया? टॉल। तो इनसे जो संतान हुई उनकी एवरेज हाइट क्यों नहीं हुई? उन्होंने देखा कि सभी की सभी की हाइट या तो टॉल थी या क्या थी, ड्वार्फ थी, या तो टॉल या क्या थी, ड्वार्फ। तो अब ये ऐसा हुआ क्यों? ठीक है, देखते हैं आगे क्यों हुआ, एक्सपेरिमेंट है ये। चलिए, तो इसमें समझिए जर्म लाइन में किस, इसको क्या बोलते हैं, कायिक, और इसको बोलते हैं जननिक। क्या बोलते हैं? जननिक। तो यहाँ पर देखेंगे आप किसमें, कायिक में। कायिक में देखिए यहाँ पर लिखा है जर्म लाइन म्यूटेशन, ठीक है। कायिक में क्या हुआ देखिए, यहाँ पर ये दिखाया गया आपके पास स्पर्म, स्पर्म और ये दिखाया गया ये शुक्राणु है और ये है आपका अंडाणु, ठीक है। क्या है? अंडाणु। दोनों का मिक्सर, दोनों का कॉम्बिनेशन हुआ, होने के बाद क्या बना, यहाँ पर एक गैमेट्स बना, एक भ्रूण बना, एम्ब्रियो बना। क्या बना? एम्ब्रियो। एम्ब्रियो के बाद क्या हुआ कि उसका इस तरह से ऑर्गेनिज्म बना, और ऑर्गेनिज्म बनने के बाद देखिए क्या होता है, इसमें जो हाफ थे गैमेट्स उसने कैरी किया म्यूटेशन। क्या कैरी किया? म्यूटेशन। इसकी यहाँ देखिए सोमैटिक में देखिए पेरेंटल गैमेट्स, यहाँ से समझिए ऐसे, ये पेरेंटल गैमेट्स हैं, ये भी और ये भी इधर वाले दोनों क्या है, पेरेंटल, यानी कि जो हमारे मम्मी पापा हैं उनके। उसके बाद एम्ब्रियो बना, एक इधर एम्ब्रियो बना है, एक इधर, दोनों में क्या अंतर है? इसको सोमेटिक म्यूटेशन मिला। सोमेटिक का मतलब जननिक, यानी कि हमारे मम्मी पापा के। हम इसमें नहीं मिला कुछ भी, क्यों? क्योंकि ये बाहर विकसित होता है, ये अंदर ही विकसित हो गया। तो एम्ब्रियो में भ्रूण, जब हम पेट के अंदर होते हैं उस कंडीशन को बोलते हैं भ्रूण, ठीक है। तो सोमेटिक म्यूटेशन के कारण यहाँ पर देखा पैच ऑफ अफेक्टेड एरिया, तो उसका यहाँ से एक एरिया अफेक्ट था। क्या था? एरिया अफेक्ट। जबकि इसमें कुछ ऐसा हुआ है? नहीं हुआ। उसका शरीर कैसा बनेगा, कैसा होगा, ये सब कौन डिसाइड करेगा? बाहर का एटमॉस्फेयर। कौन डिसाइड करेगा? बाहर का एटमॉस्फेयर। और इसमें हमने देखा कि अंदर से ही सोमैटिक म्यूटेशन हुआ। इसमें सोमैटिक म्यूटेशन के कारण यहाँ पर देखा हमने कंधे पर एक निशान आ गया, ठीक है। तो ये क्या कहलाएगा आपका? ये कहलाएगा सोमैटिक म्यूटेशन और ये कहलाएगा जर्म लाइन म्यूटेशन। चलिए, विभिन्नताओं का महत्व, क्या विभिन्नताएं क्यों जरूरी होती है ये बताना है। पहला, विभिन्नताएं जैव विकास का आधार बनती हैं। जितने भी जैव विकास होते हैं उनका आधार कौन बनती है? विभिन्नताएं।
देखिए जैव विकास क्या होता है, समझिए कि अगर परिभाषा की बात करें तो जो सरल जीव है उनके शरीर में धीमे यानी कि धीरे धीरे कंटिन्यूअस यानी कि सतत और क्रम के अनुसार जो परिवर्तन हुए उनके बाद वो अधिक अधिक विकसित बन गया और जटिल बन गया। तो इसकी जो जटिल जीव है वो बने हैं, उनकी उत्पत्ति क्या कहलाती है? जैव विकास कहलाती है। क्या कहलाती है? जैव विकास। मतलब पहले आपने देखा कि कुछ क्रमिक परिवर्तन हुए, कैसे? कंटिन्यूअस हुए यानी कि सतत। सतत के बाद आप देखोगे कि क्रमिक परिवर्तन हुए, क्रमिक, और वो अधिक विकसित हो गया। कैसा हो गया? अधिक विकसित, और जीव बन गया जटिल। क्या बन गया? जटिल। पहले वो सरल था, सरल से क्या बन गया? जटिल। तो ये सब विभिन्नताएं के कारण ही होता है। अब कहोगे कैसे, समझिए। मान लीजिए कि मान लीजिए कि एक जनरेशन है जीवन, इसके बाल मैगी वाले हैं यानी कि करली बाल हैं, करली हेयर, ठीक है। इसके बाद जो जी टू जनरेशन आएगी, क्या इसके भी बाल करली होंगे? होने चाहिए? नहीं, कोई ज़रूरी नहीं है। विभिन्नताओं के कारण इसके बाल करली हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते। वो होता है प्रोटीन के कारण, जो प्रोटीन बनता है डीएनए में उसके कारण होता है। अभी बताऊंगा उसको कैसे, ठीक है। तो ये विभिन्नता ही तो होगी जो इसको बदलेगी। इस मान लीजिए इसके अंदर ये गुण है, अवगुण है, वो ये जाने, ठीक है, गुण है या अवगुण किसी भी तरह से आप ले सकते हो। तो क्या होगा, ये बदला जाएगा। करली से अब स्ट्रेट बन जाएंगे उसके बाल मान लीजिए। तो ये क्या होती हैं सब, वो जीव सरल था, सरल से बन गया जटिल, धीरे धीरे क्या बन गया, जटिल। तो जो हमारे पास विभिन्नताएं होती हैं वो किसका आधार बनती हैं, जैव विकास का। और दूसरा ये आनुवांशिकता का आधार बनती हैं। किसका आधार बनती है, आनुवांशिकता का। आनुवांशिकता आपने पढ़ लिया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, कॉन्सेप्ट ऑफ जीन और क्रोमोसोम, ये आप डायग्राम दिखाया हुआ है, जीन क्रोमोसोम, अभी देखते हैं होता क्या है, ठीक है। चलिए देखिए यहाँ पर सबसे पहले मैं बात करता हूँ आपकी सेल की। आप सभी को पता है कि हमारी बॉडी सेल से मिलकर बनती है। किससे मिलकर बनती है? सेल से। सिंपल, ये हमारे बॉडी के अंदर सेल है, इसको समझ लिया, कभी भी लाइफ में नहीं भूलोगे। ये क्या है? सेल। क्या है? सेल। सेल के अंदर पाया जाता है न्यूक्लियस। क्या पाया जाता है? न्यूक्लियस। सेल के अंदर क्या पाया जाता है? न्यूक्लियस। ये बॉडी है हमारी, बॉडी की सेल है, सेल के अंदर क्या पाया गया? न्यूक्लियस। ये सेल, देखिए ये सेल, ये न्यूक्लियस, ये सेल और ये क्या है, न्यूक्लियस। अब आपको पता है कि जो हम यूकैरियोटिक होते हैं, हमारे अंदर एक वेल डिफाइंड न्यूक्लियस होता है। तो न्यूक्लियस के अंदर क्या होगा, समझिए इस चीज़ को। देखिए हमारी जो बॉडी है उसके अंदर सेल बहुत छोटा होता है। क्या होता है, छोटा। सेल के अंदर न्यूक्लियस है वो और भी छोटा होगा। क्या होगा, और भी छोटा होगा। ये कॉन्सेप्ट समझ जाएंगे आप, जीन का, डीएनए का, सब क्लियर हो जाएगा आपके, ठीक है। तो ये सेल है, सेल के अंदर न्यूक्लियस है। अब न्यूक्लियस बहुत ज़्यादा छोटा होता है। अब इसके अंदर डीएनए आएगा कैसे, मैं आपको डीएनए की संरचना दिखा देता हूँ कैसी होती है। देखिए इस तरह से डीएनए की संरचना होती है। किसकी संरचना है ये, डीएनए की। अब बताइए डीएनए इसके अंदर आएगा कैसे। दोबारा समझ लीजिए, सेल है, ठीक है, सेल के अंदर न्यूक्लियस पाया जाता है। न्यूक्लियस के अंदर इतना छोटा होता है न्यूक्लियस कि उसके अंदर इतना बड़ा डीएनए कैसे आएगा। मान लीजिए आपके घर में एक अलमारी है, एक अलमीरा है आपके पास, अलमीरा में बहुत सारे छोटे-छोटे खाने हुए हुए हैं, आपको कपड़े रखने हैं उसमें काफ़ी सारे, तो आप कैसे रखोगे कपड़ों को, बताइए। तो कपड़ों को कैसे रखेंगे सर, कपड़ों को रखेंगे फोल्ड करके। आप उसको फोल्ड करते जाएंगे और छोटे से छोटा करके उसको रखते जाएंगे फोल्ड करके। सेम यहाँ पर देखिए, ये न्यूक्लियस है, ठीक है, क्या है, न्यूक्लियस। इसके अंदर इस डीएनए को रखना है। ये डीएनए इतना बड़ा होता है, इतना लंबा होता है कि इसके अंदर कैसे आएगा अगर आप इसको सीधा रखोगे तो। क्या होता है कि इस डीएनए में कोयल बन जाती है। डीएनए क्या बना लेता है, कोयल बना लेता है, मुड़ जाता है। कैसे, किसके कारण मुड़ता, मुड़ता है, यहाँ पर पाए जाते हैं प्रोटीन। क्या पाए जाते हैं, प्रोटीन। डी डीएनए के अंदर क्या पाए जाते हैं, प्रोटीन। उन प्रोटीन का नाम है हिस्टोन प्रोटीन। क्या होता है, हिस्टोन प्रोटीन। क्या होता है, हिस्टोन प्रोटीन। तो डीएनए है, डीएनए के अंदर क्या पाया जाएगा आपका, हिस्टोन प्रोटीन। कौन सा प्रोटीन, हिस्टोन प्रोटीन। अब जो आपके इसके अंदर पाया गया हिस्टोन प्रोटीन, हिस्टोन प्रोटीन के पास जाकर कुछ आपका जो डीएनए है, ये क्या है, डीएनए, ये डीएनए कोयल हो जाता है। यहाँ पर क्या हो जाता है, कोयल। क्या हो जाता है, कोयल। डीएनए क्या हो जाता है, कोयल। अब कोयल हो जाने के बाद कैसे कोयल होता है, इस पर जम जाएगा और जमने के बाद यहाँ पर कोयल हो जाएगा। दोबारा समझ लीजिए, ये आपकी सेल है, सेल के अंदर न्यूक्लियस है।
न्यूक्लियस के अंदर क्या पाया जाता है? डीएनए। ये आपका डायग्राम है डीएनए का, ठीक है। डीएनए इतना ज़्यादा लेंथी होता है कि ये इसके अंदर कैसे रह सकता है न्यूक्लियस के। तो क्या होता है कि यहाँ पर ये प्रोटीन के साथ क्या हो जाता है, हाईली हाईली कोयल्ड बना लेता है। क्या बना लेता है? कोयल टाइप में, ठीक है, गोल गोल घूमकर क्या बना लेगा? कोयल। और यहाँ पर जो प्रोटीन पाया जाता है उस प्रोटीन के अंदर जाकर कोयल बना लेता है वो, और ये प्रोटीन का नाम होता है हिस्टोन प्रोटीन। क्या होता है? हिस्टोन। बाहर भी प्रोटीन पाए जाते हैं, इसको बोलते हैं non histone, non histone, non histone, ठीक है। अब क्या होता है, ये श्रिंक होता चला जाता है। श्रिंक का मतलब छोटा, ठीक है, कंप्रेस होता चला जाता है लेंथ इसकी। जब ये कंप्रेस हो जाएगा और देखोगे आप इसकी स्ट्रक्चर, तो इसकी जो स्ट्रक्चर बनी है, देखिए इसकी जो स्ट्रक्चर बनी है क्या होता है समझिए, देखिए दोबारा समझ लीजिए एक बार। ये आपके पास सेल, सेल के अंदर न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के अंदर आपने देखा डीएनए है। क्या है न्यूक्लियस के अंदर? डीएनए। संरचना देखी गई इस तरह से, ये डीएनए की संरचना ही। अब इतना ज़्यादा लेंथी होता है तो क्या होता है, यहाँ कुछ प्रोटीन में कोयल हो जाता है। इस प्रोटीन का नाम होता है हिस्टोन। क्या होता है? हिस्टोन। और बाहर जो मिलता है वो नॉन हिस्टोन। क्या होता है? नॉन हिस्टोन, ठीक है, नॉन हिस्टोन। अब इसमें देखा गया, इसकी जो आपको स्ट्रक्चर दिखी होगी, अब इसकी स्ट्रक्चर को देखते हैं कैसे बनती है। देखिए जब हमने देखा गया हमारे अंदर, हम बात करते हैं इस तरह से हमें संरचना मिली, ऐसे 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 ऐसे, इस तरह से हमने देखा कि हमें ये संरचना मिली। इन्हीं को हमने कहा क्रोमोसोम। क्या कहा? क्रोमोसोम। क्या कहा इन्हें? क्रोमोसोम्स। क्या कहा? क्रोमोसोम्स। तो दोबारा समझिए, सेल, सेल के अंदर न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के अंदर डीएनए, डीएनए हाईली कोइल्ड हो जाता है। कोइल्ड होने के बाद हमने उसकी स्ट्रक्चर देखी तो उसकी स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से आई। काउंट किया तो काउंट करने पर ये हमें मिले 23। कितने मिले? 23। कितने मिले? 23। जब ये देखा कि क्या ये अकेले हैं, तो देखा नहीं, ये अकेले नहीं हैं, ये इसके साथ एक और स्ट्रक्चर मिली इस टाइप की, सेम बिल्कुल। ये, ये भी देखा गया 23, ये भी कितने हैं? 23। तो टोटल कितने हो गए? 23 प्लस 23 कितने हो गए? 46, यानी कि 46। या तो आप इसे 46 बोल सकते हो या 23 जोड़ी, 46 या 23 जोड़ी, ठीक है, जो वो आपकी मर्जी है। क्वेश्चन आता है, पूछा जाता है। तो मैं आपको दोबारा बता रहा हूँ, सबसे पहले डीएनए, डीएनए के अंदर, सॉरी सबसे पहले सेल, सेल के अंदर देखा गया न्यूक्लियस, न्यूक्लियस को देखा, न्यूक्लियस के अंदर पाया जाता है क्या? डीएनए। अब डीएनए इतना ज़्यादा लंबा होता है तो वो क्या कर लेता है? कोइल्ड बना लेता है। क्या बना लेता है? कोइल्ड। किसके अंदर? प्रोटीन के अंदर। ठीक है, किसके? प्रोटीन के। तो आप ये भी कह सकते हैं कि जो क्रोमोसोम होता है वो किससे मिलकर बनता है? प्रोटीन और डीएनए से। किससे मिलकर बनता है? प्रोटीन और डीएनए। जो क्रोमोसोम ये बना है ये किस किस से मिलकर बना है? प्रोटॉन प्लस डीएनए। अब इनकी संख्या देखी गई तो इस तरह के हमें तेईस स्ट्रक्चर मिले। फिर हमने देखा इसके साथ भी कुछ है तो देखा हाँ ये जोड़ों में मिलते हैं, तो तेईस ही आगे मिले, तो टोटल कितने हो गए? 46। तो इस तरह से कॉन्सेप्ट आएगा आपके पास किसका? क्रोमोसोम्स का। शायद आप कभी नहीं भूलोगे। अब दोबारा देखिए, सेल, न्यूक्लियस, इसके अंदर पाया गया क्या? इसके अंदर पाया गया डीएनए। डीएनए को देखा इस तरह से स्ट्रक्चर हाईली कोइल्ड होता है। फिर हमने देखा इसकी अलग-अलग स्ट्रक्चर इस तरह से बनी, और इस तरह से हमें कितनी मिले? तेईस तेईस दोनों तरफ, इधर भी तेईस, इधर भी तेईस, ये भी तेईस, और ये भी कितने मिले? तेईस। ये देखिए इस तरह से ऐसे एक दो तीन चार पाँच, इस तरह से कितने मिले? तेईस। अगर मैं आपसे ये कहूँ कि पहला क्रोमोसोम कौन सा है तो ये दोनों काउंट होंगे, ये फर्स्ट क्रोमोसोम है। दूसरा कहा जाए, दूसरे की पोजीशन क्या है पेयर में, पहला पेयर कौन सा है ये, दूसरा पेयर ये, तीसरा पेयर ये, पेयर नंबर थ्री, चौथा पेयर ये, पेयर नंबर फोर, पांचवा पेयर ये। इस तरह से कितने पेयर होते हैं? इस तरह से आपके ट्वेंटी थ्री पेयर होते हैं। कितने पेयर? ट्वेंटी थ्री पेयर पाए गए किसके अंदर? क्रोमोसोम्स के अंदर। ठीक है, तो डीएनए के अंदर कितने क्रोमोसोम्स होते हैं? फोर्टी सिक्स या ट्वेंटी थ्री पेयर, तेईस दूनी छियालीस, कितने होते हैं? छियालीस। ठीक है, और क्रोमोसोम किसका बना होता है? प्रोटीन का और डीएनए का, प्रोटीन का और डीएनए का। अब क्या होता है समझिए आगे। इस तरह की स्ट्रक्चर बनी ये। अब यहाँ पर देखा गया, अब जीन का कॉन्सेप्ट कहाँ से आता है समझिए। ठीक है, क्या हुआ कि जो, हाँ, मान लीजिए कि हमने देखा गया कि यहाँ पर एक ऐसा प्रोटीन पाया गया इस एरिया में, आपको पता है ये प्रोटीन है इसके अंदर, इस एरिया में एक ऐसा प्रोटीन पाया गया जो इधर है वो इधर भी होगा।
समझिए, प्रोटीन पाया गया जिस प्रोटीन की मदद से बाल करली हो रहे थे उसके, जो रेस्पॉन्सिबल हैं किसके लिए, करली हेयर के लिए। तो जिस लोकेशन पर इधर आएगा उसी लोकेशन पर वो प्रोटीन उधर पाया जाएगा दूसरे जोड़े में, जो रेस्पॉन्सिबल होगा करली हेयर के लिए। किसके लिए रेस्पॉन्सिबल होगा? करली हेयर के लिए। दूसरा समझिए, दूसरा हमने देखा एक प्रोटीन यहाँ पाया गया, ये प्रोटीन रेस्पॉन्सिबल था जो उसकी हाइट है, हाइट को शॉर्ट करने के लिए। तो सेम पोजीशन पर इधर भी पाया जाएगा आपके पास एक पार्ट, एक प्रोटीन, एक पार्ट इसका, किसका पार्ट? क्रोमोसोम का। और इसी पार्ट को बोलते हैं जीन। क्या बोलते हैं? जीन। ये जीन वन है, ये टू है, ठीक है। इस तरह से इनको क्या बोलते हैं हम? जीन्स। क्या बोलते हैं? जीन्स। अगर मैं कहूँ कि जीन्स की परिभाषा क्या बनेगी, तो जो डीएनए है उसका एक स्पेसिफिक सेगमेंट जो प्रोटीन बना रहा है उसी को बोलते हैं हम जीन। दोबारा समझिए कि ये आपके पास क्या है, क्रोमोसोम। अगर आप इसका एक स्पेसिफाई पार्ट लें, ये पार्ट लें, इसको बोलते हैं जीन। क्या बोलते हैं? जीन। ये जीन मान लिया करली हेयर के लिए रेस्पॉन्सिबल है। किसके लिए? करली हेयर, मैगी वाले बाल। तो इधर भी क्या होगा, एक ऐसा प्रोटीन पाया जाएगा, इधर भी एक ऐसा जीन पाया जाएगा सेम लोकेशन पर जो करली हेयर के लिए रेस्पॉन्सिबल होगा। किसके लिए रेस्पॉन्सिबल होगा? करली हेयर के लिए। और मान लीजिए एक ऐसा जीन पाया गया यहाँ पर जो किसके लिए, ब्राउन आइज़ के लिए, इसकी आंख ब्राउन थी, तो इधर भी सेम लोकेशन पर मिलेगा ब्राउन आइज़ का आपको पास जीन। ब्राउन आइज़ का क्या मिलेगा? जीन। तो जीन की परिभाषा क्या बनेगी कि जीन डीएनए का एक स्पेसिफाई सेगमेंट होता है। सेगमेंट का मतलब पार्ट, खंड, ठीक है। स्पेसिफाई खंड, ये खंड ले लिया, ये जीन कहलाएगा आपके पास। ये पार्ट ले लिया जिस इसके अंदर क्या है, प्रोटीन, ये सब क्या कहलाएगा आपके पास, जीन कहलाएगा। तो ये जो प्रोटीन होता है वही रेस्पॉन्सिबल होता है कि बाल कैसे होंगे, करली होंगे, सीधे होंगे, हाइट कैसी होगी, टोल होगी या फिर ड्वार्फ होगा। ये सब चीज़ें रेस्पॉन्सिबल होती हैं किसके लिए, इसी प्रोटीन के पास, ठीक है। आनुवांशिकता, चलिए जीव विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत सजातीय और परस्पर संबंधित जीवों की आनुवांशिक समानताओं तथा विभिन्नताओं का अध्ययन किया जाता है, क्या कहलाती है? आनुवांशिकता। इसके जन्मदाता कौन है? Gregor John Mendel, ठीक है। आनुवांशिकता की विशेषताएं बस इतना ही करते हैं आज के लिए, ठीक है, और बाद में देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में।